हाय, मैं हूं दीपशिखा और जनता टीवी की टीम आ चुकी है रोहतक के जाट COLLEGE में YOUNGISTAAN से मुलाकात करने के लिए, बातचीत करने के लिए एक नए टॉपिक के साथ। और आज का हमारा टॉपिक है कि आज की EDUCATION कितनी CAREER ओरिएंटेड है। हमारे साथ कई बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
निशु।
निशु, क्या क्या पढ़ती हो आप?
MASS COMMUNICATION.
MASS COMMUNICATION पढ़ रहे हो, हो तो क्या मतलब आपने क्या सोचा आगे फ्यूचर में MASS COMMUNICATION, क्योंकि आप पढ़ाई कर रहे हो तो आगे की क्या कुछ तैयारियां हैं?
MASS COMMUNICATION किया कि मैं अपने व्यूज़ दूसरों को रखूं, कि मैं एक अच्छा पोजीशन स्टैंड करूं।
आगे क्या सोचा है आप MASS COMMUNICATION कर रहे हैं?
बस ऐसे ही कर ली।
ऐसे ही कर रहे हो। यही हम यूथ की जो बात है जनता तक पहुंचाना चाहते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे भी हमारे साथ मौजूद हैं जो बीजेएमसी कर रहे हैं, कोर्स कर रहे हैं, लेकिन कुछ डिसाइड नहीं किया है, टारगेट नहीं है, सिर्फ एडमिशन ले लिया है। ऐसा क्यों होता है कि आपने कुछ सोचा नहीं और एडमिशन ले लिया?
गाइडलाइन देने गाइडलाइन देने के लिए कोई नहीं था इसलिए।
गाइडलाइन देने के लिए बच्चों के पास कई बार कोई नहीं होता, जिसकी वजह से बच्चे एडमिशन ले लेते हैं। EDUCATION_SYSTEM की बात करें तो कहाँ तक हमारा EDUCATION जो SYSTEM है वो सही है और किस तरीके की आप गलतियाँ अपने EDUCATION_SYSTEM में देखते हैं जो ठीक करना चाहेंगे?
अगर मैं EDUCATION की बात करूँ तो मेरे ख्याल से EDUCATION बहुत पुराना SYSTEM से ही चल रहा है। जो पहले था कि एक नौकरी मिल जाए और ख़त्म। मेरे ख्याल से ऐसा कुछ नहीं है कि हम एक बिजनेस स्टार्ट कर लें या हम खुद का कुछ कर सकें। अगर हम बिजनेस से रिलेटेड या या आर्मी से अलग कुछ करना चाहें तो मेरे ख्याल से ऐसा कुछ नहीं होगा जो हम स्कूली शिक्षा से कर सकें। हाँ ठीक है, एक्टिविटी करवा दी कि डांसिंग है या हमारा किसी और एक्टिंग में शौक़ है, लेकिन उसको एक सब्जेक्ट बनाए ना आप, ताकि आर्मी से अलग है, उनसे अलग है। पेरेंट्स भी तो जागरूक तभी होंगे ना, तब वो एक सब्जेक्ट बनेगा। अगर हम सिर्फ एक्टिविटी में लगे रहेंगे तो वो सिर्फ एक एक्टिविटी बन के रह जाएंगी और बच्चे ऐसे ही सिर्फ आर्मी और डिफेंस या सिर्फ डॉक्टर्स, यही तीन फील्डें होंगी जिनमें माँ बाप चाहेंगे कि इन्हीं में जाए।
जिस तरीके से अभी आपके साथी ने बात की कि जो सिलेबस है वो काफ़ी पुराना चल रहा है, और इस तरीके की कौन सी त्रुटियां हैं जो आप अपने एजुकेशनल SYSTEM में देखते हैं, EDUCATION_SYSTEM में देखते हैं?
मैम सिलेबस तो पुराना चल रहा है, बट जो प्रैक्टिकल वर्क होता है वो कम होता है। COLLEGE में इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल नहीं होते तो बच्चे सीख नहीं पाते उस चीज़ को। पढ़ तो जाते हैं बट सीख नहीं पाते कि ये इस चीज़ में कैसे करना है, इसको इस चीज़ को कैसे करें हम, वो चीज़ नहीं है अवेलेबल कॉलेजों में। कोर्स अवेलेबल हो जाते हैं बट उनके इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल नहीं होते।
बिल्कुल सही।
लैब्स हैं लेकिन इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर है लेकिन लैब्स नहीं है, तो ऐसे में बच्चे क्या करें? आप क्या कहेंगे इस बारे में?
मैं तो यही कहूँगा कि बच्चे में जो टैलेंट है या प्रतिभा है उसको दिखाना चाहिए। किताबी ज्ञान से कुछ नहीं हो सकता, उसको अन्य भी ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि किताब में बच्चा कितनी पढ़ पढ़ सकता है, उसे अन्य गतिविधियों में भी भाग लेना चाहिए।
मैम बीएससी में हूँ मैम।
बीएससी में हो तो क्या सोचकर आपने बीएससी में एडमिशन लिया?
मैम मेरा मेन एम तो गवर्नमेंट जॉब में था, इसी वजह से अ, मैंने एडमिशन लिया था। मेनली मैंने फोकस किया क्योंकि अ, मुझे तो डिग्री चाहिए मतलब कहीं पे भी जाने के लिए, क्योंकि मैम आजकल देख रहे हैं कि आप प्रैक्टिकल कोई पूछता नहीं है, क्योंकि आप कोई भी फील्ड में चले जाओ प्रैक्टिकल इज़ इम्पोर्टेंट, थ्योरी को कोई अ, पूछता नहीं है। बस ये है कि थोड़ी पेपरों में और एग्ज़ाम में तक ये सफिशेंट है, सीमित है।
बिल्कुल, सवाल ये भी है कि ऐसा क्यों होता है कि इन बच्चों को डिग्री लेनी ज़रूरी होती है, क्योंकि जो सोसाइटी है वो ऐसा मानती है कि एक ग्रेजुएट पर्सन जो है वो ही एजुकेटेड है, जिसकी वजह से बच्चों ने भी अब ये मान लिया है कि डिग्री लेनी तो बेहद ज़रूरी है, तो डिग्री तो किसी भी चीज़ में कर लेते हैं, बाकी देखा जाएगा। जो EDUCATION आप ले रहे हैं, जो पढ़ाई आप इस वक्त कर रहे हैं, वो आने वाले कल में कितना आपके लिए जॉब्स प्रोवाइड कराएगा, तो आप क्या कर रहे हैं?
हम पक्का थोड़ी ना पता जो मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो तो जैसे पढ़ेगा बच्चा उस पर डिपेंड है ना।
तो यही इसी सोच को तो हम क्लियर करने के लिए आपके साथ मौजूद है YOUNGISTAAN की क्या सोच है, क्योंकि जितने भी अभी तक हमने बच्चों से बात की है सबका जो है वो टारगेट सेट नहीं है, कोई कुछ सोचता कुछ और है, कर कुछ और रहा है। और जैसे कि हमारे साथ एक बच्चा भी यहाँ मौजूद है, स्टूडेंट मौजूद है, और स्टूडेंट का कहना है कि को कुछ डिसाइडेड नहीं है कि जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, लेकिन अरुण, दृढ़ निश्चय जब कर लिया जाता है तो जॉब भी मिलती है, लेकिन बात यहाँ ये हो रही है कि जो आप पढ़ाई कर रहे हैं वो यदि आप उसमें टॉप भी कर लेते हैं तो जॉब्स के कितने चांसेस हैं?
जॉब के तो चांस ही नहीं है इतने, तो इतने नहीं है चांस। ये पक्का नहीं पता टॉप करेगा तो पक्का।
तो आप <laughs> आपने क्या सोच के इस कोर्स में एडमिशन लिया?
मैम मेरा भी लिखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है मैम, तो मैं लिखना चाहती हूँ।
आप लिखना चाहती हैं, आपने एडमिशन ले लिया, अब आप क्या सोचती हैं कि आगे जॉब्स अपॉर्चुनिटी इस कोर्स के ज़रिए कितनी है आपके लिए?
थोड़ी सी है मैम, पर कोशिश करूँगी मैं, मतलब कि थोड़ा सा।
चलिए, ये बिल्कुल सही कहा जो आपके मन में आपने कह दिया कि अपॉर्चुनिटीज़ कम है, लेकिन आप कोशिश करेंगी। कहाँ कमी रह जाती है जिसकी वजह से अपॉर्चुनिटीज़ कम है? क्या कारण है जिससे आपको लगता है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ आज की डेट में है हमारे आसपास, जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ वो बेहद कम है, फिर भी आप पढ़ाई कर रही हैं, मेहनत कर रही हैं, लगन से काम कर रही हैं, क्या कारण है कि अपॉर्चुनिटीज़ कम दिखाई देती हैं आपको?
मैम मेरे को पहले अपने विचारों में थोड़ा सी कमी है मैम, अगर चाहे तो मैम अपॉर्चुनिटी तो बतेरी हैं, बहुत है मैम।
चलिए, EDUCATION_SYSTEM में आप कहाँ पर कमी देखती हैं जिसकी वजह से जो है बच्चों को जॉब लेने में मुश्किलें होती हैं, युवा जो है आज का वो बेरोजगार घूम रहा है?
अ, जैसे मैंने बताया इलेवन ट्वेल्थ में स्ट्रीम अलग अलग हो जाती है।
बिल्कुल।
हाँ, किसी को स्पोर्ट्स में जाना पसंद होता है तो घर वाले मेडिकल या नॉन मेडिकल दिलवा देते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर हम स्टार्टिंग से जैसे इलेवेंथ या ट्वेल्थ से ही स्टार्टिंग में स्पोर्ट्स की अलग अलग वो रखें, गेम्स का अलग है, EDUCATION का अलग, जिसको जिसमें जाना चाहिए ना उसी फील्ड में जाएगा बच्चा।
सही।
तो मैम देखो ये है मतलब इकोनॉमिक्स भी हमारी बढ़ेगी उससे, ठीक है, और मतलब हर बच्चे एक अलग से निखर के आएंगे।
हम्म।
अब किसी को पेरेंट्स की उसकी वजह से है, अब जैसे कोई फ्रेंड करती है हमारी, जैसे अगर किसी फ्रेंड ने एमबीबीएस क्लियर किया है तो घर वाले सोचते हैं कि हमारा बेटा भी एमबीबीएस ही क्लियर करे।
हम्म।
अगर उसका इंटरेस्ट नहीं है तो मैम कहाँ से बनेगा इंटरेस्ट। तो थोड़ा ये भी सोचना चाहिए, मतलब गवर्नमेंट वगैरह भी है, कुछ भी है, तो इलेवेंथ क्लास से ही स्टार्टिंग से ही बच्चों को उस फील्ड में डालना चाहिए जिसमें वो जाना पसंद करता है।
अंशु, मुझे ये पूछना चाहती हूँ, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आप जो कोर्स कर रहे हैं, आपने क्या सोच के इस कोर्स में एडमिशन लिया है और जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ आप कितना देखती हैं इस कोर्स के ज़रिए?
मैम पहली बात तो ये कि ट्वेल्थ की थी तो शायद हमें पता भी नहीं था कि जाट COLLEGE में ये है, और जो जसमेर सर हैं हमारे, उन्होंने हमें बताया कि भाई इस फील्ड में आओ, इसमें अपनी ट्राई करो, कुछ नया ट्राई करो। बाकी सब फील्ड में तो नॉर्मल है, बीए है, एमएससी है, बीएससी है, ये सब नॉर्मल है, ये कुछ नया दिखा हमें, इसलिए हम यहाँ आए हैं। और हम जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत हैं इसमें, अगर बंदा ट्राई करे, अपना बेस्ट दे तो।
EDUCATION_SYSTEM में कहाँ कमी पाती हैं आप, जहाँ जिसकी वजह से लोगों को जॉब्स नहीं मिल पाती हैं?
EDUCATION में मैम वो क्या है कि ट्वेल्थ क्लास तक क्या पढ़ाते हैं कि साइंस पढ़ा देंगे और हिंदी इंग्लिश सब यही होता है। लेकिन जो अगर हम किसी सरकारी साइड की जाए तरफ जाएं तो वहाँ क्या होता है, HARYANA जीके होती है या यही सब होता है वहाँ पर। ये सब चीज़ें बहुत कम पढ़ाई जाती हैं, इनके लिए अलग वो लिया जाता है, अलग से हमें कोचिंग ली जाती है, तब जाके हम इनकी साइड जाते हैं।
गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट को किस तरीके के सुधार अपनी शिक्षा प्रणाली में करनी चाहिए, किस तरीके की चीज़ें रखनी चाहिए, नौकरियों को लेकर कैसे युवाओं के लिए नौकरियां, नए रोजगार स्थापित किए जाए, क्या कुछ आप कहना चाहेंगे इसको लेकर? क्या विचार हैं आपके, क्या सजेशन है, क्या राय है?
अ, मैम ऐसा है कि सिर्फ गवर्नमेंट तो कुछ नहीं कर सकती, जब तक हम कुछ नहीं करेंगे तब तक गवर्नमेंट क्या करेगी।
युवा भी करेंगे, गवर्नमेंट भी करेगी, आप भी करेंगे, शिक्षक भी करेंगे, लेकिन गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, ये आपकी राय हम जानना चाहेंगे।
गवर्नमेंट को ये है कि, अ, जो नया माइंडसेट है, जो नई जनरेशन का माइंडसेट है, उनको ध्यान में रख के चीज़ों को इम्प्रूव करना चाहिए, नई चीज़ों को लाना चाहिए। अ, अगर आप पुरानी चीज़ें नहीं बदल रहे हैं, मत बदलो, बट उनमें इम्प्रूवमेंट लाओ। जिस चीज़ें से, जिस तरीके से अब चीज़ें चल रही हैं उस तरीके से चीज़ें होनी चाहिए।
यही कर सकती है गवर्नमेंट तो। और उसके साथ साथ फिर हम लोगों को अपना हंड्रेड देना पड़ेगा उस चीज़ के लिए।
एक तरीके से भेड़ चाल कह कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे अपने दोस्त को देखकर एडमिशन ले लेते हैं। आप इतने सारे बच्चे मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, आप में से कौन-कौन ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अपने दोस्त को देखकर एडमिशन ले लिया है किसी कोर्स में, या बस ऐसे ही किसी भाई बहन के कहने से ले लिया, लेकिन अब ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद एडमिशन नहीं लेना चाहिए था? कोई बच्चा है ऐसा जिसे ऐसा फील हो रहा हो? हमारे साथ एक बच्चे यहाँ पर मौजूद है। नाम क्या है आपका?
स्वाति।
स्वाति, क्या करती हैं आप?
मैम मैं बीजीएमसी सेकंड ईयर की स्टूडेंट हूँ।
स्वाति, जिसमें आपने एडमिशन लिया, जिस कोर्स में आपने एडमिशन लिया है, आप उस कोर्स के ज़रिए फ्यूचर में कितनी जॉब्स अपॉर्चुनिटी देखती हैं?
मैम जॉब अपॉर्चुनिटी तो काफ़ी हैं, हम हर फील्ड में जा सकते हैं क्योंकि ये हमारी, मेरा मानना है कि जो हमारी फील्ड है ना, इसी में सबसे ज़्यादा हमारे पास ऑप्शंस हैं।
फील्ड्स अलग अलग हैं, ऑप्शंस भी हैं, लेकिन फिर भी आज का युवा बेरोजगार क्यों है? क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो डिग्रीज लेकर बैठे हुए हैं और पीएचडी किए हुए हैं, लेकिन जॉब्स नहीं है। रीज़न क्या है?
मैम उनको कोई गाइड करने वाला नहीं है, इसलिए वो बेरोज़गार हैं आज के टाइम पे। उनका मोटिव सिर्फ एक डिग्री लेना है, उनका मोटिव ये नहीं है कि हमें नॉलेज गेन करना है। उनको सिर्फ इतना है कि दोस्त ने ले लिया, मैंने भी ले लिया। बाकी मेरा स्टार्टिंग से इंटरेस्ट है इस फील्ड में। मेरा स्टूडेंट लाइफ, अभी भी मैं स्टूडेंट हूँ वैसे तो, SCHOOL लाइफ जो मेरी थी वहाँ से मेरा इंटरेस्ट है। स्टेज पे जब भी कोई परफॉर्मेंस होती थी तो मैं हमेशा पार्ट करना ज़रूरी समझती थी।
हाँ मैम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जॉब की है हाँ, न्यू जनरेशन के लिए मैम। तो मैम सरकार को भी कुछ करना चाहिए इसके लिए कि मतलब जिससे मैम युवा बेरोज़गार ना घूमे।
गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए ताकि इस तरीके की जो परेशानी है वो दूर हो सके और जो आप EDUCATION ले रहे हैं वो आने वाले कल में आपको जॉब्स प्रोवाइड करा सके?
गवर्नमेंट को मतलब स्कीम खोलनी चाहिए स्टूडेंट्स के लिए, कुछ रोज़गार के लिए। और जैसे कि आज देख रहे हैं क्योंकि सब मतलब है ना पुराना SYSTEM चल रहा है गवर्नमेंट SCHOOL में। जैसे आजकल हम टेक्नोलॉजी के एडवांस हो चुके हैं और टेक्नोलॉजी है नहीं हमारे SCHOOL में, COLLEGE में, कहीं पे भी जाएं, दिल्ली, मुंबई, जहाँ पे भी जाए SCHOOL में ना क्लासेस में स्मार्ट क्लास लगी हुई होती है। क्योंकि मैम जो ह्यूमन होता है ना, ह्यूमन का ब्रेन मतलब पिक्चर्स को जल्दी कैरी करता है और वर्ड्स को इतना कैरी नहीं करता। और जो भी समझ नहीं रहता, आप देख देख सकते हैं पेपर में फिर वही बंदे क्या बोलते हैं नकल करते हैं, चीट करते हैं, वो फिर वो नकल की चीज़ ज़्यादा देर तक नहीं रहती।
अच्छा, एक ये भी है कि जब बच्चे पढ़ते हैं पूरा साल बीत जाता है, लेकिन एग्जाम आते हैं, कुछ बच्चे पढ़ते हैं और नंबर भी बहुत अच्छे आते हैं, पूरा साल नहीं पढ़ा होता है लेकिन नंबर बहुत अच्छे आते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चों का माइंडसेट है कि नंबर पास होने लायक नंबर चाहिए, बस इतने आ जाए बस पास हो जाएंगे, और चाहे नॉलेज बिल्कुल भी ना हो।
मैम मान लिया आप कह रहे हैं कि नंबर अच्छे आ जाते हैं,
कुछ बच्चे ऐसा सोच के पढ़ाई करते हैं क्योंकि उन्होंने कुछ टारगेट सेट नहीं किया होता है। कोई कोई पा, पास होने का टारगेट लेकर चलते हैं, लेकिन सिर्फ पास होने का टारगेट नहीं होना चाहिए ना। क्यों ऐसा बच्चे सोचते हैं कि सिर्फ पास होना ज़रूरी है?
मैम पास हो गए बच्चे, चलो मैं आपकी बात मान लेता हूँ कि बच्चे पास होने के लिए पढ़ते हैं, लेकिन उसके बाद अगर कोई बच्चा अपनी फील्ड में एक अच्छा कर रहा है, जैसे कोई मैं मानता हूँ केमिस्ट्री का बच्चा है, उसने रसायन में इतना कर लिया है कि वो टॉपर भी है वो भी है, लेकिन उसके बाद भी उसे जॉब नहीं मिल रही है, उसका क्या रीज़न है? हमें अगर मैं करूँ कि पुलिस महकमे की बात करते हैं तो अगर क्राइम होते हैं तो उन्हें डीएनए की जांच के लिए या उसके लिए मधुबन भेजनी पड़ती है रिपोर्ट, तो क्या उनके पास इतना एफर्ट नहीं है कि वो हर एक चौकी के साथ एक फोरेंसिक टीम बिठा सके? तो क्या वहाँ से जॉब नहीं निकलेंगी? अगर केमिस्ट्री से पढ़ रहा है बच्चा तो वो फोरेंसिक कर सकता है, तो उसके लिए आप प्रमोशन कीजिए, जैसे आप आर्मी के लिए करते हैं, आप पुलिस वाले के लिए प्रमोशन करते हैं, आप फोरेंसिक के लिए प्रमोशन क्यों नहीं कर रहे हैं? फील्ड है लेकिन जॉब्स नहीं है।
बहुत ही अच्छी बात इन्होंने कही है कि EDUCATION_SYSTEM जो है वो अपग्रेडेड होना चाहिए। जिस तरीके से अभी हमने आपसे बातचीत की तो आपने कहा कि सिर्फ पढ़ाई इसलिए की जाती है, एक टारगेट सेट कर लिया जाता है कि भाई 33% तो आनी चाहिए पास होने के।
आपने कहा था ना वो, आपने कहा था टारगेट के बताया ना।
चलिए मैंने कहा, अब ऐसा क्यों बच्चे सोचते हैं? आपने आ, आप ऐसा सोचते हैं क्या कि पास होना ज़रूरी है?
नो, मैं तो नहीं सोचता।
ठीक है, तो आप क्या सोचते हैं? आप अपनी सोच बताइए।
मैं क्या बताऊँ, मैं तो बीएससी कर रहा हूँ जैसे फर्स्ट ईयर। मैं सोचा हूँ मैं ग्रेजुएशन हो जाए, मैं तो अपनी तैयारी भी तैयारी भी कर रहा हूँ जैसे दिल्ली पुलिस की एयरफोर्स की। सुबह यहाँ पे COLLEGE में, शाम को अपना कोचिंग सेंटर लगा लेते हैं। वहाँ पे जॉब है, क्योंकि यार बच्चा देखता है ट्वेल्थ के ट्वेल्थ करने के बाद सभी बच्चे सोचते हैं COLLEGE में एडमिशन ले ले और अपना ग्रेजुएशन हो जाएगी, वहाँ पे कर ले और अपना कोचिंग कोचिंग सेंटर पे जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है COLLEGE में जाने से नौकरी नहीं मिलेगी इतनी जल्दी, कोचिंग सेंटर पे जाने पे नौकरी मिलेगी।
क्यों ऐसा होता है कि बच्चे COLLEGE भी आ रहे हैं लेकिन ट्यूशन भी ले रहे हैं, कोचिंग सेंटर भी ले रहे हैं, COLLEGE में क्या चीज़ रह जाती है, क्या कमी रह जाती है? क्योंकि वही टीचर होते हैं, बल्कि COLLEGE में इतने सारे बच्चों को एक साथ पढ़ाया जाता है, कहाँ कमी रह जाती है कि बच्चों को ट्यूशन के लिए बाहर जाना पड़ता है? कोचिंग में ऐसा क्या स्पेशल पढ़ा दिया जाता है जो COLLEGE में नहीं?
कोचिंग में वो अपनी स्पेशल तैयारी कर रहे हैं ना, एक टारगेट बना के, जैसे दिल्ली पुलिस की है वो दिल्ली पुलिस की कर रहे हैं, दिल्ली पुलिस की कर रहे हैं, जैसे एटीन ट्वेल्थ करने के बाद सभी जाते हैं तो अपनी कोचिंग सेंटर ले लेते हैं मतलब कि।
अंदर एरिया पढ़ाते मैम।
आ, आप क्या आ, कहना चाहेंगे? आप अभी कुछ बता रहे थे।
हाँ मैम, जैसे ना COLLEGE में हम COLLEGE में अच्छा पढ़ाते हैं, ये नहीं बोल रहे कि अच्छा नहीं पढ़ाते, लेकिन ना जो मतलब जो एरिया होता है, मतलब जिस जिस मैटर में आता, मटेरियल में आना होता है, जो जो पेपर में आना होता है, तो कोचिंग सेंटर में वही पढ़ाते हैं उसके उसके अकॉर्डिंग।
आप EDUCATION_SYSTEM में, मेरा सभी से सवाल है, कहाँ पर कमी देखते हैं जिसकी वजह से जो युवा है वो वो बेरोजगार घूम रहा है और कई बच्चे डिग्रीज होने के बावजूद भी जॉब नहीं ले पा रहे हैं, और वही मैं आपसे जानने के लिए यहाँ पर आई हूँ। आपका क्या कहना है इस बारे में?
मैम डिग्री से रिलेटेड मैम पढ़ाते तो हैं, लेकिन फिर भी कोई सिलेबस में कमी रहती है या कभी प्रैक्टिकल्स में कमी रहती है तो बच्चों को मतलब सही गाइडेंस नहीं मिल पाती जिस वे में वो पढ़ना चाहते हैं या जिस कोर्स में उन्होंने एडमिशन लिया है तो उस वे में अच्छी पढ़ाई नहीं होती मैम।
ये भी देखा जाता है अमूमन कि इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है लेकिन लैब नहीं है, कमियां हैं, टीचर नहीं है, सिलेबस पुराना है और क्या कुछ कमी है जिसकी वजह से बच्चे जो है वो सही राह नहीं चुन पाते हैं और कुछ का कुछ करने लग जाते हैं, मन में कुछ और है और कर कुछ और है। ऐसा क्यों होता है अमूमन?
ऐसे में बच्चा SCHOOL में जाता है, उसको दिला रखी आर्ट, लेकिन वो जाना चाहता है मेडिकल लाइन में, लेकिन उसको सब्जेक्ट प्लस टू या टेन क्लास में ही मिलनी चाहिए जो सब्जेक्ट वो आगे जाना चाहता है। कुछ बच्चे होते हैं जो बनना क्या चाहते हैं लेकिन सब्जेक्ट क्या कर रहे हैं, इसमें भी कमी है। और हमारी सरकार गवर्नमेंट है जो, उसको भी जो बच्चा जिसकी तैयारी कर रहा है या बच्चे के पास जो योग्यता है उसके आधार पर नौकरी देनी चाहिए।
दूसरा ये भी है कि जो माँ बाप है उन्हें जागरूक होना पड़ेगा और बच्चों को भी टीचर से सलाह लेकर ही आगे बढ़ना चाहिए। हमारे साथ लगातार स्टूडेंट्स यहाँ पर है, पूरा YOUNGISTAAN हमारे साथ मौजूद है। आपका नाम क्या है?
अर्पण।
अर्पण, क्या करते हो आप?
बीजीएमसी फर्स्ट ईयर में।
ठीक है, सब ज़्यादातर बीजेएमसी कर रहे हैं, MASS COMMUNICATION के बच्चे हैं, बड़े सारे बच्चे हैं MASS COMMUNICATION के। तो आप क्या सोचकर इस कोर्स में आपने एडमिशन लिया?
एक्चुअली पहले मैंने बीजीएमसी में एडमिशन लिया, मैंने कभी सुना भी नहीं था कि बीजीएमसी भी कोई।
सुना भी नहीं फिर भी एडमिशन ले लिया, ऐसा क्यों? ऐसे ही बच्चों से बातचीत करने के लिए हम यहाँ आए, क्योंकि ऐसे ही बच्चे जो हैं वो राह भटक जाते हैं, कुछ का कुछ कर लेते हैं और बाद में पता चलता है कि अरे ये तो हमें करना ही नहीं था। तो ये तो बहुत बड़ी कमी रह जाती है, जॉब्स में भी आगे जाकर अटकलें खड़ा करती हैं, मुश्किलें पैदा करती हैं। तो ऐसी कौन कौन सी परेशानियाँ हैं जो, जो आप सुधारना चाहेंगी ताकि आने वाले जो बच्चे हैं अब आगे से इस तरीके के डिसीजन ना लें, कुछ सोच समझ कर ही लें?
मैंने तो बीजीएमसी में अ, मैं गेम करती, स्पोर्ट्स करती, बैडमिंटन खेलती मैं। मैं मेरा बीए में एडमिशन नहीं हुआ तो मैंने बीजीएमसी में एडमिशन लिया। मैं बीजीएमसी में हो गया था तो मैं स्पोर्ट्स करती तो मैंने स्पोर्ट्स के लिए लिया था। बाकी बीजीएमसी, बाकी मेरे को इसके बारे में कुछ पता नहीं था कि बीजीएमसी मतलब होता है क्या। मैंने COLLEGE में आके सुना था कि बीजीएमसी भी कोई होता है।
मैम मैं फ़िज़िक्स में बहुत वीक हूँ। फ़िज़िक्स की वजह से मेरे मार्क्स बहुत कम आते हैं और केमिस्ट्री बायो ठीक है, लेकिन फ़िज़िक्स की वजह से हर जगह रह जाती हूँ मैं। फिर
लेकिन कमी का है, क्यों रह जाती हूँ? इंटरेस्ट नहीं है उसके अंदर, या इंटरेस्ट है लेकिन इंटरेस्ट नहीं है?
नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है फ़िज़िक्स में इंटरेस्ट नहीं।
किस चीज़ में इंटरेस्ट है?
मैम पहले एक्चुअली मैं ड्राइंग अच्छी करती हूँ, मैं स्केच आर्टिस्ट हूँ, कार्टून आर्टिस्ट बनना चाहती हूँ अभी फ़िलहाल। तो मेरा शुरू से ही ड्राइंग में इंटरेस्ट है, लेकिन पापा चाहते थे शुरू में कि मतलब सब लोग घर में मेडिकल या इंजीनियरिंग कर रहे हैं, नॉन मेडिकल ले रहे हैं, तो मुझे भी ज़बरदस्ती दिला दी गई। मैंने भी ले ली, मैंने सोचा कोई बात नहीं, सब ले रहे हैं तो मैंने भी ले ली। फिर वो लटक पटक के मैंने भी कर लिया, मैंने भी ट्वेल्थ कर पास आउट कर लिया।
क्यों लटक पटक के किया? यही तो सवाल है कि इंटरेस्ट नहीं है, यही सवाल है। यही सोच पेरेंट्स को भी सोचने के लिए मजबूर कर देती है कि उनके बच्चों को भी कुछ बड़ा करना चाहिए, और ऐसे में सिर्फ पेरेंट्स को डॉक्टर्स और इंजीनियर्स ही दिखते हैं, बाकी स्ट्रीम्स नहीं दिख पाती है। जी क्या कहना चाह रहे हैं आप?
मैम कई बार ना पेरेंट्स यूँ सोचते हैं कि मेरा लेवल हाई है, हमारा लेवल हाई है, तो बच्चों का कई बार ये होता है इंटरेस्ट उससे लोअर में होता है, तो फिर भी पेरेंट्स उनके ऊपर दबाव डालते हैं कि नहीं तुम लोगों को वही करना है जो हमारा बिजनेस है।
या उसी फील्ड में जाना है जहाँ हम तुम्हें भेजना चाहते हैं। वो प्रेशर बहुत ज़्यादा है बच्चों पे, इस वजह से वो सोच भी नहीं पा रहे।
ये जो कोर्स आप कर रहे हैं इसमें जॉब्स अपॉर्चुनिटी आप कितना देखते हैं आने वाले कल में?
अभी तक इस बारे में खुद सोचा ही नहीं है हमने तो बस।
क्यों नहीं सोचा? क्योंकि आपने कोर्स में एडमिशन ले लिया और सोचा कुछ नहीं।
वो तो पढ़ रहे हैं अब आगे आ, आ,
आपने किसके कहने पर एडमिशन लिया है?
एक दोस्त ने किया तो वो वो सेकंड ईयर या फाइनल ईयर में होगा, मैं फर्स्ट ईयर में हूँ।
देखो ऐसे ही एग्जाम्पल्स हैं जिनको हम यहाँ के ढूंढ रहे हैं। एक दोस्त ने कह दिया है और इन्होंने एडमिशन ले लिया है, लेकिन कुछ सोचा नहीं है।
पहले मैम सोचे या पहले पढ़े, ये बताओ आप।
लेकिन एडमिशन जो ले रहे हैं बच्चे वो कुछ सोच के ही लेते हैं अपने फ्यूचर को। तो ऐसा क्यों होता है कि बच्चे पहले सोचते नहीं हैं और किसी की भी सलाह पर एडमिशन ले लेते हैं?
मैम वो तो बच्चे ने खुद सोचना पड़ेगा और अपने परिवार वाले जो कांटे आते हैं ना रास्ते में उनको छोड़ो, अपनी जो आपके मन में है या आप जो कुछ करना चाहते हैं तो वो ही करो।
जैसे EDUCATION और नौकरी के तरफ देखा जाए तो हमारे यहाँ पे क्या कहा जाता है, दो दो तरह से बात करते हैं लोग। पहले बोलते हैं कि ग्रेजुएशन डिग्री ज़रूरी है, सेकंड वे बोलते हैं कि सेल्फ स्टडी भी ज़रूरी है क्योंकि नौकरी में उसके उसके बिना नौकरी है ही नहीं। लेकिन अगर बंदा दो कश्तियों में पैर रखेगा तो गिरे ही गिरेगा। अब हमारे साथ EDUCATION में यही कर रखा है, डिग्री को आगे अगर हम आगे दिखाते हैं तो उसे सिर्फ डिग्री माना जाता है, लेकिन डिग्री के बगैर भी कुछ नहीं है। तो बच्चे यहाँ पे बहुत बड़े बुरे फंसे हुए हैं, कोई सेल्फ स्टडी भी कर रहा है, कोई कोचिंग क्लासेस, सब इतना ज़ोर पे है कि बच्चे एक जगह पे नहीं कर पा रहे हैं। युवा बेरोज़गार अपनी कमी से भी घूम रहे हैं और जो समाज में आजकल पार्शियलिटी चल रही है उसकी वजह से भी घूम रहे हैं। हमारे यहाँ पे नौकरी जो है वो कहते हैं कि जब पैसे देंगे तभी नौकरी लगेंगे। डिग्री हमने ले रखी हो, कुछ ले रखा हो, कोई इसका कोई मायने नहीं रखता है। सरकार पोस्ट निकालती है लेकिन वहाँ पे पार्शियलिटी दिखाते हैं सब लोग। जो पढ़
गवर्नमेंट SYSTEM में भी कमी है मतलब।
बिल्कुल गवर्नमेंट SYSTEM में कमी है, हमारे EDUCATION_SYSTEM में भी कमी है।
तो बच्चों ऐसे ही एडमिशन मत लीजिए और कुछ सोच समझ के फ्यूचर को सोचते हुए एडमिशन लीजिए। नाम क्या है आपका?
तकदीर।
तकदीर, बहुत ही अच्छा नाम है। क्या करते हो आप?
मैं बीए फाइनल ईयर।
बीए। बीए में एडमिशन क्या सोच कर लिया?
सच्ची बताऊं तो गर्लफ्रेंड बनाने खातर लिया था।
गर्लफ्रेंड की वजह से एडमिशन लिया है। आपकी गर्लफ्रेंड बीए में आपकी क्लास में है?
बनी है ना टोन लाग रहा।
शिक्षा प्रणाली हर जगह गलत नहीं है, कहीं कहीं बच्चे भी थोड़े से गलत हैं। पूरा YOUNGISTAAN हमारे साथ यहाँ मौजूद है और मैं स्टूडेंट से कहना चाहूंगी कि कोई गाना स्टूडेंट्स को लेकर जो आप डेडिकेट करना चाहें।
पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा, ऐसा काम करेगा।
काम करेगा, मगर ये तो कोई न जाने। कोई इंजीनियर का काम करेगा, बिजनेस में कोई अपना नाम करेगा। तो आज हमने जाट COLLEGE के स्टूडेंट से बातचीत की, राय ली। बच्चों का साफ कहना है कि जो सिलेबस है उसमें अपग्रेड होना चाहिए, जो गवर्नमेंट है उसे कुछ एजुकेशनल प्रोग्राम्स कराने चाहिए, वहीं टीचर्स की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, गाइडलाइंस को लेकर टीचर्स को जागरूक होना पड़ेगा और पेरेंट्स को भी जागरूक होना पड़ेगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care and bye bye.